जय श्री कृष्णा मित्रों, मैं नीलेश जोशी। आज मैं वीडियो बनाने के लिए जा रहा हूँ, वो अरविंद Kejriwal के बारे में है। मेरे हिसाब से अगर मुझे जजमेंट लेना है तो मैं मानता हूँ कि Bharat के राजकारण में पैदा हुए सबसे बड़ा नटवरलाल में से एक ये नटवरलाल है। इससे बड़ा झूठा बोला, इससे बड़ा भ्रष्ट और इससे बड़ा नटवरलाल मैंने शायद किधर देखा नहीं है। ये आदमी क्या क्या नहीं कर सकता है, क्या क्या कर सकता है वो नहीं बोलना है, क्या क्या नहीं कर सकता, कितनी झूठी कस्में खाता है। इनकी जो शुरुआत हुई थी तो अन्ना हजारे ने कांग्रेस के सामने भ्रष्टाचार के मामले में आंदोलन चालू किया था उधर से, तो ये करना अन्ना हजारे का राइट हैंड था और उधर इनको सब लोगों का सपोर्ट था। कुमार विश्वास थे, किरण बेदी जी थे, आशुतोष थे, दूसरे भी लोग थे, लेकिन मेन मेन ये सब लोग थे बराबर। उस टाइम अरविंद Kejriwal ने शपथ ली थी कि मैं कभी राजकारण ज्वाइन नहीं करूंगा, और राजकारण में आने के बाद वो शपथ तोड़ने के बाद उसने अपने बच्चों की कसम खाई थी कि वो कभी कांग्रेस का सपोर्ट नहीं लेंगे, कांग्रेस को सपोर्ट नहीं देंगे। लेकिन उसने जो किया वो सब आपके सामने है। ये तो जो शुरुआत है, राइट। फिर वो आंदोलन अन्ना हजारे वाला था, उसमें कुछ बहुत पैसे जमा हुए थे, जैसा पब्लिक का कहना है, मेरे पास कोई ऑथेंटिक फिगर नहीं है, लेकिन कुछ सौ करोड़ रुपया जमा हुए थे। वो अन्ना हजारे को झूठ मूठ से बोल दिया कि इसमें एक भी पैसा जमा नहीं हुआ है। हाँ, आंदोलन में उसको, उसके बाद उसने aap aamadmiparty की रचना की। उस टाइम उसको कुमार विश्वास, आशुतोष गुप्ता, प्रशांत भूषण, शांति भूषण, योगेंद्र यादव वगैरह का सपोर्ट मिला था। और कितने लोगों के साथ उसने गद्दारी की, इसमें से सबको उसने like tissue paper use and throw, use किया निकाल दिया, यूज किया निकाल दिया, कभी किसी ने किसी को कुछ नहीं दिया। और जो पोजीशन दी उसके चमचे, उसके हाथ में हाथ मिलाने वाला, इनको जो हिटलर के, मेरे हिसाब से तो ये aap aamadmiparty का एक हिटलर ही है, अपने तरीके से चलाता है, लेकिन इतना लोमड़ी जैसा चालाक है कि फंसना नहीं चाहता था, लेकिन भगवान ने उसके पाप का हिसाब का ले लिया। अभी जो ईडी के सामने मामला पूरा हुआ था, सुप्रीम कोर्ट ने क्या भी हिसाब से अपने ये फैसले दिए, इनको बेल दी, वो सुप्रीम कोर्ट जाने, उसका जस्टिफिकेशन सुप्रीम कोर्ट ही कर सकता है, मैं तो कभी नहीं कर सकता हूं। और इसके बाद अभी जो कम हो गया तो सीबीआई ने उसको अपने शिकंजे में लिया है। जब ये शुरुआत की थी तो तभी बोल रहा था कि मायावती, लालू प्रसाद, मुलायम, शिबू सोरेन, शीला दीक्षित सभी कांग्रेस वाले सभी भ्रष्ट है और इसका मैं इलेक्शन में आने के बाद मैं उसका हिसाब करूंगा। और शीला दीक्षित के सामने उसने एक बड़ी 370 पेजेस या ऐसे कुछ पेजेस की फाइल तैयार की थी। वो बोलता था कि मैं जब भी इलेक्शन लड़के नेता बन जाऊंगा तो शीला दीक्षित को 2-3 दिन में जेल में डाल दूंगा। लेकिन वो इलेक्टेड होने के बाद फाइल ही किधर गुम हो गई, आज तक कभी किसी को मालूम नहीं पड़ा। फोर्ड फाउंडेशन जो Bharat विरोधी गतिविधियों के लिए जाना जाता है, उसने ये आदमी को 4 करोड़ डॉलर दिए थे, लेकिन ये झूठ बोला था, बराबर है। इसने पैसे लिए और काम किए, कितनी दफा इनकार किया, कितनी दफा स्वीकार किया, भगवान जाने और अरविंद Kejriwal जाने। कितने लोगों की कोर्ट में जाके माफी मांग चुका है।
मैं तो बोलता हूँ ये दंड होना चाहिए, माफी खाली इनफ सजा नहीं है। किसी के सामने कुछ भी बोल के झूठ बोल दो, जैसे मीडिया वाले भी करते हैं, कुछ भी झूठ बोल देते हैं, फिर बाद में माफी मांग लेते हैं। माफी क्यों? झूठ बोलने के बाद जो जितना नुकसान हुआ एक माफी से वो नुकसान पूरा हो जाता है? नहीं हो जाता है। तो उसकी सजा तो इसको हो, होनी ही चाहिए। जो कोलेट्रल डैमेज या जो भी डैमेज का नाम दे दो आप उसको, ये डैमेज होता है, वो डैमेज एक माफी वो डैमेज को रिपेयर कर सकती है? नहीं कर सकती, तो उसको सजा होनी चाहिए किसी के सामने झूठ फैलाने के लिए। राइट। निर्भया का जो रेप केस हुआ था सबको मालूम है। तो ये टीवी के सामने, कैमरा के सामने निर्भया के मामले में न्याय दिलाने के लिए क्या से क्या बोला था, लेकिन जैसे ही ये हो गया तो उसने निर्भया के केस में जो सबसे घृणौला काम करने वाला आरोपी था मोहम्मद अफरोज, इसने निर्भया के गुप्तांग में रोड डाल दिया था, उसके हाथ सब बाहर निकाल दिए थे, उसको एकदम बुरी तरह से रेप करके मारा था, उसका केस लड़ने वाली को राज्यसभा लोकसभा का टिकट दे दिया। हम्म ये लेडी का नाम था नीना पी नायक, दक्षिण बेंगलुरु की। ये कितने कितने मैं आपको बताऊं, कितने कितने, और ये जो शराब घोटाला हुआ है ना, वो तो दिल्ली वाले भगवान जाने, वैसे तो दिल्ली वाले चालाक लोग होते हैं, लेकिन ये इसे बेहरूपिया को क्यों नहीं पहचानते? कैसे दो दफा एब्सोल्यूट मेजोरिटी दे दी, ना bjp उसके सामने काम कर सकी, ना कांग्रेस, ना कोई, राइट। लेकिन अभी वक्त आ गया मेरे ख्याल से ये दफा bjp, सॉरी bjp क्या, दिल्ली की जनता इसको बराबर न्याय करेगी। मैं तो चाहता हूं, आई मीन मेरे चाहने से तो कुछ नहीं होता है, लेकिन अगर मैं न्यायाधीश होता तो भले मुझे न्यायाधीश की कुर्सी से रिजाइन करना पड़ता, लेकिन मैं इसको तो एक दफा उम्र भर के लिए जेल में डाल देता, और जितना पैसा खाया नहीं वो हिसाब पैसा उसके निकालता। अरे हाँ, शीश महल, उसने तो बोला था मैं कभी सरकारी आवास नहीं लूंगा, सरकारी गाड़ी नहीं लूंगा, तो सौ करोड़ का शीश महल, उसमें तो क्या क्या के कीमत के पर्दे, वो मेरे पास उसकी कीमत की डिटेल नहीं है, लेकिन बहुत बहुत महंगे बीडेट मतलब टॉयलेट में जो होते हैं, बहुत बड़े महंगे महंगे ये क्या बोलते हैं स्मार्ट टॉयलेट और पर्दे, स्मार्ट पर्दे जो रिमोट कंट्रोल से चलते हैं, क्या क्या नहीं डाले शीश महल में। अभी उनको शीश महल छोड़ना पड़ेगा। मैं तो चाहता हूं कि शीश महल के डेकोर करने के इसकी पर्सनल प्रॉपर्टी से वो पैसे वसूल करने चाहिए, जनता के पैसे क्यों? और जनता के पैसे फोकट में वो एडवर्टाइजमेंट में देता है, राइट। एडवर्टाइज जनता का डेवलपमेंट का कार्य होना चाहिए, एडवर्टाइजमेंट क्यों पैसे? तो वो सब अरविंद kejriwal की पर्सनल प्रॉपर्टी से वसूल करना चाहिए। अभी पानी की किल्लत हो रही है, दूसरे को बदनाम कर रहे हैं पानी की किल्लत के लिए, लेकिन जो पानी सप्लाई करने वाला टैंकर माफिया है, सब टैंकर माफिया तो इनसे मिले हुए हैं। पानी तो दिल्ली के पास बहुत है, लेकिन नल में पानी नहीं आता है, टैंकर में आता है। वो कहां कहां से आता है? वो हरियाणा को बदनाम करता है, उत्तर प्रदेश को बदनाम करता है, दिल्ली पंजाब को नहीं बदनाम करेगा क्योंकि पंजाब में तो उसकी सरकार है ना। एनीवे, आशा है कि अरविंद kejriwal को आप सही तरीके से पहचानोगे, उसके खिलाफ जोर शोर से आवाज उठाइए और जितनी हो सके इतनी मूवमेंट चलाइए कि ताकि उसको मैक्सिमम जेल होए। आपका सबका धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। ये वीडियो देखने के लिए, और आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो सबके साथ शेयर करिए। जय श्री कृष्णा।